Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं JOINT VENTURE को, संयुक्त उद्यम को। तो दोनों ही लैंग्वेज में अवेलेबल है इस वीडियो में। ये आपका टॉपिक रिपीटेड टॉपिक है, फोर मार्क्स का टॉपिक है, शॉर्ट नोट में पूछा गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो नाम से ही पता लग रहा है संयुक्त उद्यम कि भाई बिजनेस मिलके, ठीक है, बिजनेस पार्टीज मिलके कुछ काम करने जा रही हैं। तो ये JOINT VENTURE का मतलब ये है कि एक बिजनेस अरेंजमेंट है ये, जिसमें दो या दो से ज़्यादा पार्टीज़ मिलके जो भी उनके पास रिसोर्सेज हैं, ठीक है, उसका इस्तेमाल करके किसी स्पेसिफिक टास्क को वो, अ, पूरा करने के लिए सहमत होते हैं। The task can be new project और एनी अदर बिजनेस एक्टिविटी। और जो टास्क है, जो वो टास्क को पूरा कर रहे हैं, वो कोई नया प्रोजेक्ट भी हो सकता है या फिर कोई अदर बिजनेस एक्टिविटी भी हो सकती है। In a JOINT VENTURE each of participant responsible for, तो JOINT VENTURE में जो भी पार्टिसिपेंट है, भाई दो पार्टी हैं, तीन पार्टी हैं, चार पार्टी हैं, तो वो सब चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगी उस, उस एक्टिविटी में जो भी वो प्रोजेक्ट में है इन्वॉल्व, प्रॉफिट हो, लॉस हो, कॉस्ट हो, ठीक है, उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट से रिलेटेड जो भी होगा, ठीक है, सब चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। यानी कि प्रॉफिट हो रहा है तो, तो सब इंजॉय कर रहे हैं और लॉस में सिर्फ एक पार्टी ही बियर कर रही है, तो ऐसा कुछ नहीं है, तो सबका उसमें इन्वॉल्वमेंट रहेगा। However the venture is its own entity, लेकिन उद्यम क्या है, एक अपनी एक इकाई है, separate from the participant other business interest, जो प्रतिभागियों के अन्य व्यावसायिक हितों से, मतलब जो अन्य जो व्यावसायिक हित है उनसे अलग है, ठीक है। अब जो कंपनियां होती हैं वो आमतौर पर ये जो चार, अ, कारण दे रखे हैं उनमें से किसी एक को फॉलो करते हुए स-, अ, फॉलो करते हुए JOINT VENTURE को परस्यू करती हैं। तो पहला क्या है, असेस अ न्यू मार्केट, कि भाई एक नए बाजार तक उन्हें पहुंचना है तो वो JOINT VENTURE का, अ, यूज़ कर रहे हैं। विशेष रूप से उभरते बाज़ारों में, पार्टिकुलर इमर्जिंग मार्केट, ठीक है, जो विशेष बाज़ार हैं उनमें उभरने के लिए। दूसरा है to gain scale efficiency by combining asset and operation, और किस लिए, किस में गेन करने के लिए, जो उनके पास संपत्ति और संचालन है, ठीक है, अ, उसमें संयोजन से कि भाई वो कंबाइन कर लेंगे अपने एक दूसरे के असेट, तो उन्हें उसमें एफिशिएंसी हासिल होगी। फिर है to share risk for major investment, कि भाई बड़ा निवेश कर रहे हैं तो उसमें जोखिम साझा करने के लिए कि भाई अकेला बियर नहीं कर पाएगा तो वो दो तीन पार्टी मिलके उस प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हैं और जो मेजर रिस्क होगा अगर होता है तो वो मिलके बियर करेंगे। और लास्ट है हमारा असेस स्किल एंड कैपेबिलिटीज़, जो कौशल और क्षमता है उन तक पहुँचने के लिए। तो कुछ मेजर, अ, JOINT VENTURE के एग्जाम्पल हैं यूनाइटेड लॉन्च अलायंस, ठीक है, तो ये एग्जाम्पल आप लोग देख लेना।
अब JOINT VENTURE कोई परमानेंट स्ट्रक्चर नहीं है किसी भी बिजनेस एक्टिविटी का, ठीक है। कोई भी बिजनेस एक्टिविटी को कंप्लीट करने के लिए, नए प्रोजेक्ट करने के लिए कुछ कंपनियाँ जो मिलके एक अपना ग्रुप बना लेते हैं, लेकिन ये परमानेंट नहीं है। तो इसको डिसॉल्व भी किया जा सकता है, भंग भी किया जा सकता है। क्या? जब aims of original venture met, कि जो मेन जो था एम था वेंचर का वो हो चुका है, ठीक है, उद्देश्य मिल चुके हैं। एम ऑफ ओरिजिनल वेंचर, या फिर नहीं, जो जिस गोल के लिए आपने वेंचर बनाया था वो आपको नहीं मिला है। इधर और both party develop new goal, जब जो दोनों पार्टी थी, ठीक है, अ, उनका जो, अ, न्यू गोल था वो डेवलप हो चुका है। इधर और both no longer agree with JOINT VENTURE aim, तो कोई भी एक पार्टी या दोनों पार्टी एग्री नहीं है कि वो JOINT VENTURE से अपना एम पूरा करें। Time agreed for JOINT VENTURE has expire, कि भाई एक टाइम एग्रीड किया गया था कि भाई इस पर्टिकुलर टाइम के अंदर हम ये एम को कंप्लीट कर लेंगे, लेकिन वो एक्सपायर हो चुका है तो उस टाइम पे वो डिसॉल्व हो जाएगी। कुछ लीगल और फाइनेंशियल इशू हो जाए तो उस टाइम पे JOINT VENTURE को डिसॉल्व किया जा सकता है। Evolving market condition mean the JOINT VENTURE is no longer appropriate और रेलिवेंट, तो मार्केट कंडीशन को देख के भी आप JOINT VENTURE को डिसॉल्व कर सकते हैं कि भाई ये अप्रोप्रिएट नहीं है, रेलिवेंट नहीं है। लास्ट है हमारा one party acquire the other, या एक पार्टी दूसरे को एक्वायर कर ले, अधिग्रहण कर ले, तो उस टाइम पे भी, अ, JOINT VENTURE जो है वो डिसॉल्व हो सकता है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आप इसके बारे में और भी जानना चाहते हैं तो विकिपीडिया पे आपको इजीली अवेलेबल होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.